है लो गैज कैसे है आप लोग स्वागात है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए विडियो में आज میں आप लोगों को बताऊंगा का इस के रेडमी 13 5G phone को आप लोग कैसे switch off कर सकते हो अगर आपके पास एक Redmi 13 5G फोन है और इस फोन को अगर आपको स्वीच ओफ करना है तो स्वीच ओफ करने के लिए मैं आपको दो तरीके बताऊंगा पहला तो आपको पता ही होगा का इस पावर बटन पे लॉग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको स्वीच ओफ का ओफ्शन जो है देखने को मिल जाएगा लेकिन अगर आपका पावर बटन खराब है या स्वीच ओफ का ओफ्शन नहीं आ रहे तब आप लोग कैसे स्वीच आपको स्वीच ओफ करने के लिए आपको अ सब्से पहली जाना अपनी इस फोन के सेटिंगस में सेटिंगस में जाने के बाद नीचे स्क्रोल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑफ्शन मिलuego एक एडिशनल सेटिंगस का लिए क्लिक करते का अफ्शन आएगा तो इस एक्सेश accessibility menu का option आएगा तो इस accessibility LMNU पर क्लिक कर दिजilim एक accessibility menu shortcut का option आएगा तो इस option को आपको ON करना है तो switch पर क्लिक करेंगे click करती allow का option हीगा अके का option हैगा जर्के क्लिक कर देंगे ऐसा करती यह option on हो जाएगा और on होती आपको यह आपर एक shortcut button देखिने को मिलेगा तो आपको जो इस shortcut button पे क्लिक कर देना है अपर power का option है का power पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आपर switch of का option आगे हो भी without power button और यह जो shortcut button है सारे ही application के अंदर आपको काम जो है यह करेगा सारी यह application में आपको यह देखने को मिलेगा इसका मतलब आप लोग कही से भी अपने phone को जो है कुछ इस तरीके से switch of कर सकते हो तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Redmi 13 5G phone को आप लोग switch of कर सकते तो without अपने power button पे click किए तो कैसा लगा कैसा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसाना हो तो वीडियो को like कर दीजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजे मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बबाई